और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एक फ्लावर वेस का डियाइवाई जो की बनाने में जितना आसान है देखने में उतना ही सुन्दर है और मैं आपका इसका क्लोजर लुक दिखा देती हूँ यह इस ट्रैप का है तो कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा यह बहुत ही इजी है और कोई भी इसको बना सकता है और आप कहीं पर भी इसको प्लेस कर सकते है देखने में बहुत ही खुबसूरत लगेगा मैंने इसमें ब्लू कलर का और वाइट कलर का यूज किया है आप चाहें तो इसमें औरेंज वगरा या जो भी कलर आपको पसंद है वो यूज कर सकते हैं यह कैसे बनाया है वो देख लेते हैं लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर यह डिया आईवाई आ आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले विद बेल बटन ताकि इस ट्राइब के वीडियो आपको आगे भी देखने मिले तो चले शुरू करते हैं कैसे बनाया है तो मैं इसके लिए ले रही हूं एक ये पुराना घी का डबा और ये 500 ग्राम का है तो मैं इसको क्या करूँगी इसकी प्लास्टिक निकाल दूँगी इसको कट कर दूँगी और प्लास्टिक इसकी निकाल दें और मैंने अंदर से इसको वाश कर लिया है और अब ये इस तरह का है आप चाहें तो कोई बॉटल वगरा भी यूज कर सकते हैं तो ये करने के ब प्लास्टर ऑफ पैरिस यह लगबग चार से पांच चम्मच है फुल यह वाले स्पून मैंने लिया है और इसमें मैं क्या कर रही हूँ यह पीवीए ग्लू है नॉमल इसको मैं थोड़ा सा एड़ कर रही हूँ लगबग एक चम्मच के करीबन थोड़ा सा आप चाहें तो क्र्यापति आप अपफी सारे फ्रेंड्स बोलते हैं कि क््रैक होने कड़ा रहा है क्रैक हो जाता है तो मैं इसलिए आपको ग्लू अड़ करके फिर बता रही हूँ हूँ ।ो इसमें थोड़ा थोड़ा पाने में लाते चाहे और स्मूध पेस्ट बना लें तो ठीक पेस्ट बनाना है और स्मूद पेस्ट इतना जयादा भी गड़ा नहों पेस्ट की बहुत ज़ाधा है स्मूद इतना होना चाहिए हम चापाती बनाने के लिए डो क्रते हैं इस टाले का छाईंट हो जाए ओर यh detry और ये देखें यह इतने स्मूद होना चाहिए इसके अндर हम इसके अगर स्पून लगाेंगे चाहिए इस तरीके से smoothly दिखें इसके अंदर कोई lumps ना रहें और बहुत ज़्यादा soft होना चाहिए tight अगर बनाएंगे तो आपका जो waste है वो तूट जाएगा ये plaster of Paris जो है वो सूखने के बाद में crack हो जाएगा इसलिए paste बनाने का ही सबसे ज़्यादा में ध्यान रखना है तो ये इस तरीके से paste बनाया है ये देखिए इस तरीके से कहीं पर भी हम वो करेंगे सब तरह से ये smooth finishing आनी चाहिए हमारे P.O.P में जब ये ऐसा लगे तब आप सबच जाएगा कि paste तयार हो गया है और अब मैं इस paste को इस waste के उपर spread कर लूँगी evenly कहीं से बोटा और कहीं से पतला ना हो इसको evenly spread कर देना है और ये थोड़ा heavy हो जाएगा और आप चाहें तो spoon कि ये किसी knife की help भी ले सकते हैं इस तरीके से spread करने के लिए तो ये मैंने इसके उपर पूरी P.O.P लगा दी है और इसी knife की help से मैंने spread करके बिल्कुल even कर दिया है और आप देखेंगे कि मैंने काफी मोटी layer लगाई है इसके उपर जिसकी वज़े से ये waste जो है वो काफी heavy हो गया है और आप जबी भी लगाएंगे आप पूरी मोटी layer लगाएं अच्छे से क्योंकि अगर आप पतली layer लगाते हैं तब भी ये P.O.P जढ़ने का डर है लेकिन मैंने ये नीचे के साइट से नहीं लगाई है क्योंकि नीचे के साइट से हम paint भी कर देंगे और अभी ये गीली है और सूखने से पहले-पहले मैं क्या कर रही हूँ मैं ले रही हूँ एक fork और इसमें कर रही हूँ मैं lining वो भी सीधी-सीधी इस तरीके से आप चाहें तो वेवी कर सकते हैं चाहें तो आप इसमें circle बना सकते हैं इसी fork की help से और एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप ये POP यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप इसकी जगा जो wall care Backart फुट्टी जो होती है जो White Wash करने से पहले Pुट्टी का यूज करते हैं वो पुट्टी भी यूज कर सकते हैं और जो furniture जब बनता है तो आपने अगर furniture बना रही हूं और lines बनाने के साथ ही साथ इस चीज का भी ध्यान रखें कि ये जो इस तरीके से दिख रहा है ना आपको इसको साफ कर रहा है इसको हम इसी तरीके से हाथ से ज़ाड़ते हुए साफ कर देंगे और इस तरीके से आप चाहें तो brush का use भी कर सकते हैं कोई भी आपके पास brush है तो उस brush की help से भी कर सकते हैं मैंने इसी से कर दिया है और फोक को जरूर साफ कर ले क्योंकि अगर फोक को साफ नहीं करेंगे तो फोक के अंदर के जो ये पी ओपी लगी होगी ना उसकी वज़े से फिर आपके इसके जो gaps है वो अच्छे से नहीं दिखेंगे और ये जितने गहरे होंगे उतना ही अच्छा लगीगा इसलिए हमने मोटी लेरिंग की थी मैंने इस तरीके से इसके उपर काफी फोक से ये निशान लगा दिये हैं ये लाइनिंग कर दी है और इसके बाद में मैं इसको सूखने के लिए छोड़ दूंगी 24 गंटे के लिए 24 गंटे तो नहीं वैसे तो ये जल्दी सूख जाता है दो से तीन गंटे में सूख जाएगा लेकिन मैं तब तक के लिए इसको टच नहीं करूंगी जब तक ये अच्छे से ड्राइ नहीं हो जाता ड्राइ होनी के बाद में इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और बिल्कुल वाइटनेस सी आ जाएगी तो चलिए अभी सूखाने र तो जहां पर पतली लियर होती है पिऊपी की तो वहां से जड़ जाता आए जहां पर थिक और मोटी लियर होगी वो नहीं जड़ेगी तो कोशिच किजैकां कि मोटी ही लियर लगानी है आपको काफी थिक कॉन्टिटी में यह मैंने लग बग्ग chic एक सी लिएड़ इंच मो दे रही हूँ यह acrylic color यह मैंने blue color के लिया है आप अपने decor के और अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं यह मैं एक plate में निकाल लेती हूँ और इससे मैं इस वाले waste को पूरा paint कर लूँगी paint करने के लिए आपको जो brush भी suitable लगे उससे कर लिजाए यह मेरे पास एक छोटा सा brush था चोड़ा brush था उससे मैं कर रही हूँ इससी यह जल्दी होगा और इसमें पानी आड़ ना करें paint में क्योंकि अगर आप पानी आड़ करेंगे तो यह कलर छोड़ देगा इसलिए इसमें पानी आड़ ना करें तो मैं आदे गंटे के लिए मैंने सनलाइट में रखा था जिससे की इसकी प्योपी भी अगर कहीं से गिली रह गया तो वह भी अच्छे से ड्राइ हो जाए और इसका कलर भी अच्छे से सूख जाए तो अभी इसका output कुछ इस तरीके से आ रहा है और यह अंदर से ऐसा है पीछे से मैंने हलका सा इसमें paint किया है अब चाहे है तो कर भी सकते हैं चाहें तो इसको रहने भी दे सकते हैं आँला की नीचे से सुखा नहीं है क्योंकि एलसे खड़ा किया था तो अब स्थिया कहा हुआ वह गया है यह अच्छा को धुलरन सकतेर जान है और इसको इस तरीके से आपको अराम से देखते हुए जल्दबाजी नहीं करनी है इसमें हलका सा हमें texture type का shade देना है तो इस तरीके से और ये देखेगी बहुत जादा लगेगा इसके उपर तो फिर वो output हमारा निकल के नहीं आएगा जो हमें चाहिए तो इस लिए इस तरीके से करें हलका हलका और बार बार लेने की जरूरत नहीं है paint इसी paint को हम कर देंगे जब तक हमारे sponge के अंदर paint है और जब भी paint लेंगे उसको लेने के बाद में जैसे हलका सा touch किया और उसके बाद में इसी plate पे एक दो बारी dab-dab कर देना है जिससे की extra जो paint है वो इसमें से निकल जाए ये texture तो अभी मैंने इसमें सब जगा texture कर दिया है अपना और करने के बाद में ये कुछ इस तरीके से लग रहा है अब ये गीला है तो मैं इसको dry करने के लिए थोड़ी देर के लिए और रग देती हूं और पीछे से मैं इस तरीके से किया है आप चाहे तो orange, yellow, किसी भी color के flower लगाएंगे इसमें बहुत सुंधर लगेगा और आप चाहे तो इसके अंदर money plant भी ग्रौ कर सकते हैं तो ये पानी अंदर भने ही इसके अंदर और उपर से money plant डालने ही इसके अंदर बॉन है तो वह बी ग्रौ कर सकते हैं otherwise इस तरीक के fake flowers वगरा लगा सकते हैं तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताईएगा ये DIY अगर आपको पसंद आया है तो इसको like और share करना ना भूले मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में तब तके लिए बाए